हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी ठीक होंगे और आप सबकी पढ़ाई अच्छे ढंग से चल रही होगी। तो जैसा कि टाइटल से आप जान गए होंगे कि आज के वीडियो में हम किस बारे में बात करने वाले हैं। आज हम बात करने वाले हैं रिवीजन करने का सही तरीका क्या होता है। ओके, क्योंकि आप सबको पता है कि एग्ज़ाम में नई चीज़ें पढ़ना जितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, उतना ही ज़्यादा पुरानी चीज़ों को रिवाइज़ करना भी है। क्योंकि यदि हम नई चीज़ें पढ़ते जाएंगे पढ़ते जाएंगे और हम पुरानी चीज़ों को रिवाइज़ नहीं करेंगे तो जो भी चीज़ें हम पढ़े होंगे वो क्या होगा, हमारे दिमाग से स्किप हो जाएगा। कुछ लोगों ने कमेंट भी किया था, मैम थोड़ा सा रिवीजन करने का तरीका बता दीजिए। तो इससे रिलेटेड जो भी एक्सपीरियंस, जो भी मेरा अनुभव रहा है और जो मैंने फॉलो किया है, मेरी कोशिश है कि आज की वीडियो में मैं आप सबसे शेयर करूँ ताकि आप सबको भी लाभ मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप जानते होंगे, किसी भी एग्ज़ाम को देने के लिए हमें क्या करना होता है, नई नई चीज़ों को पढ़ना होता है। और एक ह्यूमन नेचर है कि हम जो कुछ भी एक दिन में पढ़ते हैं वो 24 घंटे के यानी 24 आवर्स के अंदर क्या होता है, आधा से ऊपर जो होता है वो हमें भूल जाता है। और ऐसा सबके साथ होता है। यदि आपके साथ भी ऐसा होता है तो ये सोच के परेशान नहीं होना है कि हमारे साथ ही क्यों ऐसा होता है कि हम जो भी पढ़ते हैं भूल जाते हैं, या जो टॉपर होते हैं वो एक बार या दो बार पढ़ते हैं तो उन्हें पूरा याद हो जाता है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर कोई कहता है कि मुझे एक बार या दो बार पढ़ने में ही मैं आ, मुझे सब याद हो जाता है, तो ये समझ लीजिए आप वो झूठ बोल रहे हैं। ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है। हर इंसान के पास ये क्षमता होती है कि वो ज़्यादा देर तक याद नहीं रख सकता। अगर किसी चीज़ को एक नज़र पढ़ा तो उसका कुछ हिस्सा ही उसे याद रहेगा। उसे एक दिन दो दिन बाद अगर उसे पूछा जाए तो पूरा का पूरा चीज़ जो भी वो पढ़ा है वो नहीं बता पाएगा। और इसको दूर करने का सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका है, रिवीजन करना। तो किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है रिवाइज़ करना। जितना ही जितना ज़रूरी नई चीज़ों को पढ़ना है उतना ही ज़रूरी है पुरानी चीज़ों को रिवाइज़ करना। तो अब सवाल ये उठता है कि हम पुरानी चीज़ों को रिवाइज़ कैसे करें, ठीक है। और उससे पहले मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगी, कई लोगों को ये लगता है कि रिवीजन करना जो होता है समय की बर्बादी है, क्योंकि उनको लगता है कि जितना देर में हम रिवाइज़ करेंगे उतने देर में हम नई चीज़ों को पढ़ लेंगे। तो ये मैं उनको एक चीज़ बता दूं कि नई नई चीज़ें अगर हम पढ़ते जाएं पढ़ते जाएं, बहुत सारा ज्ञान का भंडार हम दिमाग में इकट्ठा करते जाएं, लेकिन रिवाइज़ ना करें तो वो सारा पढ़ा हुआ चीज़ है उनका कुछ ही हिस्सा हमारे काम आने वाला है। और अगर हम चाहते हैं कि जितना भी हम पढ़ें हंड्रेड परसेंट हमें हमारे दिमाग में सेट हो जाए और वो एग्ज़ाम में हमें काम आए, तो हमें रिवीजन को स्किप नहीं करना है, रिवीजन ज़रूर ज़रूर से ज़रूर करना है। ठीक है। अब सवाल ये उठता है कि रिवीजन किस प्रकार करना है, किस तरह से करनी चाहिए। तो जो इससे रिलेटेड जो मेरे पास एक्सपीरियंस, जो अनुभव है, वो मैं आज से आज आप लोग को बताऊंगी।
तो सबसे पहले क्या करना है आपको, जो आज एक दिन में आप पढ़ रहे हैं, यानी कि आज सुबह से लेकर शाम तक आपको जब भी समय मिला हो, जो आपने पढ़ा हो, या फिर दोपहर में, सुबह में, शाम को, रात में, उसमें पूरे दिन का जो रिवीजन है वो उसी दिन आप कीजिए। ये नहीं कि एक महीना पढ़ लिए, दो महीना पढ़ लिए और हम लेके बैठ गए इकट्ठा की आज दो तीन महीने का पढ़ा हुआ हम एक ही बार रिवाइज़ करेंगे। तो पहली बात तो उतना जब हम लेके बैठेंगे तभी हमारा दिमाग जो होता है पहले ही थक जाएगा और हम रिवाइज़ करने से पहले ही उसे बंद करके रख देंगे। ठीक है? तो आपको करना है कि एक दिन में आपने जो पढ़ा है उसको आप शाम के टाइम ज़्यादा समय नहीं मिलता है तो एक घंटा या तीस मिनट, चालीस मिनट जो भी आपको समय मिले निकालिए और जितना आपने एक दिन में पढ़ा है उसको आप रिवाइज़ कर लीजिए। क्योंकि जब पहली बार आप पढ़ेंगे तो कुछ हिस्सा आपको याद होगा और कुछ हिस्सा भूल जाएगा। लेकिन अगर पूरे दिन का पढ़ा हुआ हम रात में चालीस मिनट, तीस मिनट, पैंतालीस मिनट जो भी समय हमको बचता है वो निकाल करके अगर उस पूरे दिन का हम रिवाइज़ कर लें तो वो वो हमें भूलता नहीं है। फिर भी रिवाइज़ करने के बाद भी कुछ हिस्सा ऐसा होगा जो हमें बाद में भूल जाएगा, उसका भी उपाय है। तो एक तो आप डेली रिवाइज़ कर सकते हैं, उसके बाद डेली रिवाइज़ करना ही करना है आपको है। उसके बाद अगर आप चाहते हैं स्कोर करना तो डेली का डेली रिवीजन आप बिल्कुल कीजिए। अगर टाइम नहीं मिलता है सुबह ही आप सोच लीजिए कि कभी भी हमको एक बार टाइम निकाल करके सोने से पहले आज मैंने दिन में कितना पढ़ा उसको ज़रूर से ज़रूर हमें रिवाइज़ करना है। ठीक है, वो बिल्कुल आपके माइंड में सेट हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, वीकली रिवीजन करना है। एक दिन आप टाइम निकाल सकते हैं संडे को। जैसे संडे को जो वर्किंग पीपल हैं, यानी कि जो कहीं जॉब करते हैं, उनके पास भी संडे को टाइम होता है। तो वो क्या कर सकते हैं कि संडे को जो आपने छः दिन में जो भी पढ़ा है, संडे को एक दिन टाइम निकालिए, एक घंटे या दो घंटे। एक तो डेली रिवीजन हो गया, फिर दूसरी बार आपका जो रिवीजन होगा वो आप सप्ताह में एक बार कर सकते हैं। ठीक है, संडे का जो दिन होता है वो आपके लिए बेस्ट हो सकता है। तो एक हफ्ते में आपने जो पढ़ा है वो आप संडे को आप एक घंटा या दो घंटा अपनी सुविधा के अनुसार निकाल सकते हैं और उनको, उन चीज़ों को जो आपने एक हफ्ता में पढ़ा है उनको आप रिवाइज़ करते जाइए। तो ये हो गया डबल रिवीजन। ठीक है, एक बार आपने जो एक दिन का पढ़ा डेली का डेली रिवीजन कर लिए, फिर एक बार आपका वीकली रिवीजन हो गया और एक रिवीजन आप रखिए मंथली, यानी कि पूरे मंथ में आपने जो कुछ पढ़ा है उसका लास्ट में, मंथ के लास्ट में आप उसको रिवाइज़ कर लें। ठीक है, और इससे ये होगा कि जब तीन, तीन बार हम किसी चीज़ को पढ़ लेते हैं, एक ही चीज़ को जब तीन बार हमारे माइंड पे, माइंड से होकर के गुजरेगा तो वो जो होगा बिल्कुल दिमाग में सेट हो जाएगा और कुछ ही हिस्सा उसका होगा जो हमें भूलेगा और इस तरह से हम एग्ज़ाम में ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस एग्ज़ाम में दे पाएंगे। ठीक है, और रिवीजन करने का ये तरीका है कि एक चीज़ और आपको ध्यान देना, जब भी आप रिवीजन करें, अगर मान लीजिए थियोरी पढ़ रहे हैं आप, तो थियोरी होता है कि एक बार हमने पूरा किताब को डिटेल में पढ़ लिया, अब जब दूसरी बार आप उसे पढ़ने जाएंगे तो फिर से शुरू से वैसे ही पढ़ेंगे डिटेल में, तो आपको बोरियत भी लगेगा और रिवीजन करने का मन बिल्कुल नहीं करेगा। तो पहली बार आपको क्या करना है कि पूरा डिटेल में लाइन बाय लाइन पढ़ना है और दूसरी बार जब आप रिवाइज़ करेंगे, अगर थ्योरी पढ़ रहे हैं तो उसका क्या करें, आप अपने साथ एक पेन और कॉपी लेकर के बैठें और उसमें आप शॉर्ट नोट्स बनाना है आपको, ठीक है। रिवीजन करने का यही तरीका होता है कि शॉर्ट नोट्स बनाना है, यानी कि जो दस लाइन में जो बात कही गई है उसको आपको एक लाइन में लिखना है, ठीक है। अपने शब्दों में अपने सुविधा के अनुसार अपना कोड वर्ड यूज़ करके किसी भी तरह से चित्र की सहायता से भी बहुत लोग बना के चित्र बना करके लिख देते हैं कि इनका जन्म इस डेट को हुआ। छोटी छोटी यानी कि बड़े बड़े वाक्य को आप छोटे छोटे वाक्यों में छोटे छोटे वर्ड्स में कन्वर्ट करके उसे लिख सकते हैं, शॉर्ट नोट्स बना लेंगे, ठीक है। और जब तीसरी बार आप उसी चीज़ को पढ़ने जाएंगे तो आपको बर्डन फील नहीं होगा और बहुत ही कम जो आपका बड़ा सिलेबस था बहुत ही कम शब्दों में, बहुत ही कम पन्नों में अवेलेबल होगा और उसे आप बिल्कुल आसानी से पढ़ लेंगे और आपका माइंड जो होगा वो नहीं थकेगा, ठीक है। तो ये होता है रिवीजन करने का तरीका। इन चीज़ों को आप फॉलो करेंगे निश्चित रूप से आपको लाभ मिलेगा। और साथ ही साथ एक काम और करना है, जो प्रैक्टिस सेट आप सॉल्व करते हैं, प्रैक्टिस सेट जो सॉल्व कर रहे हैं तो उसका भी रिवीजन करना। ये नहीं कि हम जो भी पढ़ना है हमने पढ़ लिया और हम प्रैक्टिस सेट ला करके सॉल्व करते जाएंगे। एक बार हमने प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर लिया उसके बाद उसको उठा करके रख दिए, क्योंकि एक बार अगर हम सॉल्व करते हैं फिर उसका रिवीजन नहीं करते हैं तो हो सकता है वो जो कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो उलझाने वाले होंगे और वो हमारे दिमाग से स्किप हो जाएंगे कि मैंने इसे किस तरह से सॉल्व किया था, और वही एग्ज़ाम में आ जाएगा और आप मिस्टेक करके चले आएंगे। तो जैसे आप अपने कोर्स का रिवीजन करते हैं वैसे ही प्रैक्टिस सेट का भी आपको रिवीजन करना है। जो भी प्रैक्टिस सेट आप सॉल्व कर रहे हैं, मान लीजिए सौ क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट अगर मेरे पास है, हम उसे सॉल्व करते जा रहे हैं, कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो हमें बिल्कुल नहीं आता होगा, तो हम क्या करेंगे, उसको देखेंगे कि आखिर ये क्वेश्चन कहाँ से पूछा गया, कहाँ से उठाया गया है, और अगर ग्रामर के क्वेश्चन है तो कहाँ से पूछा गया है, क्या पैटर्न, किस पैटर्न पे आधारित है, उसको हम समझेंगे, सीखेंगे। और उसके साथ क्या कर सकते हैं, आप उस प्रश्न पे जो आपको नहीं आ रहा है उस पर कोई अंडरलाइन करते जाइए या फिर सर्किल करते जाइए। तो दूसरी बार जब उस प्रश्न को आप रिवीजन में आएगा तो आपको बिल्कुल अच्छे से याद हो जाएगा। तो इसका मतलब आपको प्रैक्टिस सेट का भी रिवीजन करना है। तो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। एक बार आपको डेली रिवीजन करना है, फिर वीकली रिवीजन करना है और फिर क्या करना है, मंथली, मंथ के लास्ट में भी आपको रिवीजन करना है। और ये बिल्कुल ना सोचे कि रिवीजन करने से मेरा टाइम बर्बाद हो रहा है, और रिवीजन करेंगे तो उतने देर में हम नई चीज़ों को भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। नई चीज़ों को पढ़िए, जितना आपके पास क्षमता हो पढ़िए, लेकिन जो पढ़ें उसका रिवीजन ज़रूर करें।
अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट कर लेते हैं, इकट्ठा कर लेते हैं, लेकिन रिवीजन नहीं कर पाते हैं तो उसे कोई लाभ नहीं है। अगर हम कम चीज़ों को ही पढ़ते हैं, कम किताबों को पढ़ते हैं, लेकिन उसको जितना पढ़ते हैं हम पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट अपने दिमाग में लेकर के चल रहे हैं, हमारे दिमाग में सेट हो चुका है, तो वह ज़्यादा लाभदायक होगा आपके लिए, ज़्यादा हेल्पफुल होगा एग्ज़ाम के लिए। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। और इससे रिलेटेड जो भी बातें हैं, अगर कुछ और डाउट रह गया हो तो आप कमेंट में बता सकते हैं। और एक क्वेश्चन और आ रहा था कि मैम सीटेट का एग्ज़ाम जो है मई में है आप लोग का, और साथ ही साथ टीजीटी के लिए भी आप प्रिपेयर कर रहे हैं, तो कई लोग काफ़ी कन्फ्यूज़न में हैं कि सीटेट का पढ़ें या फिर टीजीटी का पढ़ें। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो चीज़ पहले है, यानी जो चीज़ आपको आगे एग्ज़ाम होने वाला है, जो पहले एग्ज़ाम होने वाला है, उसको आप पढ़िए। और इसका मतलब ये भी नहीं है कि आप टीजीटी की तैयारी बिल्कुल छोड़ दें, क्योंकि कोई चीज़ हम लगातार पढ़ रहे हैं और एकदम बिल्कुल से छोड़ देंगे तो क्या होगा, बहुत सारी चीज़ें हैं जो दिमाग से स्किप हो जाएंगे। तो एकदम कंटिन्यूटी जो चला आ रहा है वो भी चलाना है आपको। और अगर आप चार घंटे देते हैं तो उस घंटे को आप कम कर सकते हैं कि सीटेट का एग्ज़ाम पहले होने वाला है तो उसको थोड़ा सा ज़्यादा समय दीजिए, और टीजीटी का एग्ज़ाम डेट चूँकि अभी आया नहीं है तो उसको भी टाइम दीजिए, लेकिन जहाँ आप चार घंटे पढ़ते थे वहाँ दो ही घंटे कर दीजिए। और सीटेट का एग्ज़ाम जैसे ही क्लियर हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद आप फिर से अपनी रेगुलर स्टडी कर सकते हैं। तो वरीयता उसी को देना चाहिए जो एग्ज़ाम पहले होने वाला है। और इसका मतलब ये भी नहीं कि जो एग्ज़ाम बाद में होने वाला है उसको हम बिल्कुल पूरी तरह से नेगलेक्ट कर दें, पूरी तरह से छोड़ दें, ठीक है। तो फिर बाद में आप स्टार्ट करेंगे बिल्कुल छोड़ने के बाद, तो आपके लिए ज़्यादा टफ पड़ेगा। तो उसको भी पढ़ते रहिए, कुछ घंटे आप कम कर सकते हैं और उसमें से कुछ घंटे काट करके जो एग्ज़ाम पहले होने वाला है उस, उसका प्रिपरेशन आप कर सकते हैं। तो I hope ये सभी बातें समझ में आ रही होंगी। और रिवीजन को बिल्कुल भी स्किप ना करें। ये मत सोचें कि रिवीजन करने से कोई लाभ नहीं है और मुझे तो एक बार में देखने से ही याद हो जाता है, क्योंकि आपको पता है कि सिलेबस बहुत ज़्यादा बड़ा है, बहुत वास्ट है, और हम जितना भी पढ़ेंगे पचास परसेंट अगर याद हो जाए वही हमारे लिए बहुत ज़्यादा है। लेकिन अगर हम चाहते हैं कि जितना हम पढ़ रहे हैं हम ninety percent, ninety five percent चीज़ें जो हैं हमारे दिमाग से स्किप ना हो, हमें बिल्कुल ही अच्छे से याद हो जाए, तो रिवीजन को आपको करना ही करना होगा। और जैसा कि मैंने बताया कि अगर जिस दिन पढ़ रहे हैं उसी दिन हम रात में रिवाइज़ कर लें तो वो चीज़ हमें बिल्कुल अच्छे से याद हो जाएगा। एक बार वीकली रिवीजन और लास्ट में मंथ के लास्ट में भी मंथली रिवीजन आप कर सकते हैं, तो ये सबसे ज़्यादा हेल्पफुल होगा। और साथ ही साथ प्रैक्टिस सेट का भी आपको रिवीजन करना है। प्रैक्टिस सेट एक बार सॉल्व करके उसको रखना नहीं है, बल्कि उसको भी दोबारा से पढ़ना है। जो क्वेश्चन टफ था, जो क्वेश्चन आप सॉल्व नहीं कर पाए थे, उसमें अंडरलाइन करते जाइए, फिर एक बार जब रिवीजन करेंगे तो वो आपको याद आते जाएगा। और एक चीज़ और मैंने बताया कि आप शॉर्ट नोट्स बनाइए। शॉर्ट नोट्स जो है ये सबसे ज़्यादा हेल्पफुल रहता है आपके लिए, क्योंकि शॉर्ट नोट्स बनाएंगे तो जो चीज़ दस लाइन में है उसको आप एक लाइन में लिख करके रखेंगे, आपको कम शब्दों में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें सीखने को मिलेंगी। लेकिन पहली बार और दूसरी बार में लगभग लगभग आपको डिटेल में लाइन बाय लाइन पढ़ना है, और जब तीसरी बार या चौथी बार जब आप रिवाइज़ करेंगे तो क्या होगा, आपको शॉर्ट नोट्स बना करके उसी से पढ़ना है, ठीक है। आई होप ये बातें समझ में आ रही होंगी और आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। और वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ओके। और अगर कुछ पूछना हो तो आप कमेंट में बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।